एक साधक लिखता है, मैं जानना चाहता हूँ कि क्या वीर्य की उत्पत्ति तथा उसके क्षय का सिद्धांत जो पुरुषों पर लागू होता है, वह स्त्रियों के विषय में भी लागू होता है। क्या वे भी वास्तव में उतना ही प्रभावित होती हैं जितना कि पुरुष? प्रश्न महत्वपूर्ण तथा प्रासंगिक है। हाँ, अत्यधिक मैथुन से पुरुषों की भांति ही स्त्रियों के शरीर को क्लांति होती है तथा उनकी जीवन शक्ति का अपक्षय होता है। इससे शरीर पर निश्चय ही अत्यधिक स्नायविक तनाव पड़ता है। जनन ग्रंथि अथवा पुरुषों के वृषणों की तत्स्थानी डिंब ग्रंथि वीर्य के प्रकार की बहुमूल्य जीवन शक्ति उत्पन्न तथा विकसित करती तथा परिपक्व बनाती है, इसे डिंब कहते हैं। यद्यपि यह डिंब वास्तव में स्त्री के शरीर से बाहर नहीं जाता है, जैसा कि पुरुष के वीर्य का स्खलन होता है, तथापि मैथुन क्रिया के कारण डिंब ग्रंथि को छोड़कर भ्रूण का रूप लेने के लिए गर्भाधान के प्रक्रम में लग जाता है। और सभी यह भली भांति जानते हैं कि गर्भ धारण करने से शक्ति का कितना अपक्षय होता है और कैसी पीड़ा होती है। इस शक्ति के बार बार के रिक्तीकरण तथा प्रसव पीड़ा के कारण स्वस्थ महिलाओं का स्वास्थ्य भी चकनाचूर हो जाता है। यह उनके बल, सौंदर्य तथा मनोहरता के अतिरिक्त उनके यौवन और मानसिक शक्ति को भी नष्ट कर डालता है। उनके नेत्रों में आभा तथा चमक नहीं रह जाते, जो कि आंतरिक शक्ति के द्योतक हैं। मैथुन क्रिया की शीघ्र ऐन्द्रिक उत्तेजना स्नायु तंत्र को चकनाचूर कर देती है तथा उनमें दुर्बलता भी उत्पन्न करती है। स्त्रियों के शरीर अधिक सुकुमार तथा अति संवेदनशील होने के कारण उन पर पुरुषों की अपेक्षा प्रायः अधिक कुप्रभाव पड़ता है। स्त्रियों को अपनी बहुमूल्य जीवन शक्ति का परिरक्षण करना चाहिए। डिंब ग्रंथियों द्वारा स्रावित डिंब तथा अंतःस्राव हार्मोन स्त्रियों के अधिकतम शारीरिक तथा मानसिक स्वास्थ्य के लिए अत्यंत आवश्यक हैं। स्त्रियों को भी ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करना चाहिए। वे भी मीराबाई की भांति नैष्ठिक ब्रह्मचारिणियाँ रहकर अपने आप को भगवान की सेवा और भक्ति में अर्पित कर सकती हैं, अथवा वे गार्गी तथा सुलभा की तरह ब्रह्म विचार कर सकती हैं। इस मार्ग को अपनाने वाली स्त्रियों को ब्रह्मविचारिणी की संज्ञा दी जाती है। गृहस्थ धर्मिणियों को पतिव्रता धर्म का पालन करना तथा सावित्री, अनसुईया को अपना आदर्श मानना चाहिए। उन्हें अपने पति को भगवान कृष्ण के रूप में देखना चाहिए तथा भगवत दर्शन करना चाहिए, जैसा कि लैला मजनू को देखती थी। वे भी आसनों, प्राणायामों आदि सभी क्रियाओं का अभ्यास कर सकती हैं। उन्हें अपने घरों में प्रतिदिन सशक्त संकीर्तन, जप तथा प्रार्थना करनी चाहिए। वे भक्ति के द्वारा अपनी काम वासनाओं को सहज में ही नष्ट कर सकती हैं, क्योंकि वे स्वभाव से ही भक्तिपरायण होती हैं। प्राचीन काल में अनेक स्त्रियों ने चमत्कारिक कार्य किए तथा संसार को सतीत्व की शक्ति प्रदर्शित की।
नलयिनी ने अपने पति के जीवन की रक्षा के लिए अपने सतीत्व बल से सूर्य को उदयम होने से ही रोक दिया था। अनुसुईया ने त्रिमूर्तियों ब्रह्मा, विष्णु, महेश्वर को शिशुओं में रूपांतरित कर दिया जब उन्होंने उनसे निर्वाण भिक्षा की यातना की। उन्होंने केवल अपने सतीत्व की बल पर ही इन तीनों महान देवताओं को शिशुओं में बदला था। सावित्री ने अपने सतीत्व के बल से यमराज के पाश से अपने पति सत्यवान के प्राण वापस लाए थे। सतीत्व अथवा ब्रह्मचर्य की ऐसी ही महिमा है, जो स्त्रियाँ सतीत्वमय गार्हस्थ्य जीवन यापन करती हैं, वे भी अनुसुईया, नलयनी अथवा सावित्री तुल्य बन सकती हैं। ब्रह्मचारिणियाँ प्राचीन तथा आधुनिक प्राचीन काल में भारत में ब्रह्मचारिणियाँ होती थीं। वे ब्रह्मवादिनी थीं, ब्रह्म पर प्रवचन करती थीं। वे गृहस्थ धर्मिणी का जीवनयापन करना नहीं चाहती थीं। वे अपने कुटीरों में आशियों तथा मुनियों की सेवा करती थीं और ब्रह्म विचार किया करती थीं। राजा जानश्रुति ने अपनी पुत्री को रैक्व ऋषि की सेवा में अर्पण कर दी थी। इसका उल्लेख आपको छांदोग्योपनिषद में मिलेगा। सुलभा एक परम विदुषी महिला थी। उसका जन्म एक राज परिवार में हुआ था। वह ब्रह्मचारिणी थी। वह मोक्ष धर्म में दीक्षित थी। वह तपश्चर्या करती थी। वह स्व आचरित जीवनचर्या संबंधी अनुष्ठानों में अडिग थी। वह अपने व्रतों में अटल थी। औचित्य का विचार किए बिना वह कभी एक भी शब्द नहीं बोलती थी। वह एक योगिनी थी। वह सन्यासिनी का जीवन यापन करती थी। वह जनक की राजसभा में उनके समक्ष उपस्थित हुई और उनके साथ उसने ब्रह्म विद्या संबंधी बड़ी परिचर्चा की। गार्गी भी एक ब्रह्मचारिणी थी। वह भी एक सुसंस्कृत महिला थी। उसने भी याज्ञवल्क्य के साथ ब्रह्मविद्या पर लंबा शास्त्रार्थ किया। उनका यह संवाद बृहदारण्यकोपनिषद में आया है। यूरोप में भी बहुत सी स्त्रियाँ थीं जो ब्रह्मचारिणी थीं तथा जिन्होंने अपना जीवन कठोर तपश्चर्या, प्रार्थना तथा ध्यान के लिए पूर्णतया समर्पित कर दिया था। उनके अपने आश्रम थे। भारत में अब भी ऐसी शिक्षित महिलाएँ हैं जो ब्रह्मचारिणी का जीवन यापन कर रही हैं। वे विवाह करना नहीं चाहती। यह उनके पूर्व जन्म के सुसंस्कारों के प्राबल्य के कारण है। वे विद्यालयों में बालिकाओं को शिक्षा देती हैं। वे निर्धन बालिकाओं को व्यक्तिगत रूप से निःशुल्क शिक्षा देती हैं तथा उन्हें सिलाई तथा अन्य घरेलू कार्यों का प्रशिक्षण देती हैं। वे धार्मिक पुस्तकों का स्वाध्याय तथा प्रातः साय ध्यानाभ्यास करती हैं। वे कीर्तन करती हैं तथा प्रतिदिन आध्यात्मिक दैनंदिनी लिखती हैं। वे महिलाओं में सत्संग तथा कीर्तन कराती हैं तथा बालिकाओं को आसनों और प्राणायामों का प्रशिक्षण देती हैं। वे गीता तथा उपनिषद पर प्रवचन करती हैं। अंग्रेजी, संस्कृत तथा हिंदी में धार्मिक विषयों पर व्याख्यान देती हैं तथा अवकाश के दिनों और महत्वपूर्ण अवसरों पर आध्यात्मिक जन जागरण के लिए बड़े पैमाने पर महिलाओं का सम्मेलन आयोजित करती हैं। कभी कभी वे गांवों में जाती हैं तथा निर्धन लोगों में बिना मूल्य के औषधियाँ वितरित करती हैं। वे प्रथमोपचार, समचिकित्सा, होम्योपैथी, विषम चिकित्सा, एलोपैथी तथा जीवरसायनिक पद्धति के ज्ञान से सन्नद्ध हैं।
वे रोगियों के उपचार करने में प्रशिक्षित हैं। एक उच्च शिक्षा प्राप्त ब्रह्मचारिणी है जो संस्कृत, अंग्रेजी तथा हिंदी में सुनिष्णात है तथा कन्याओं की एक संस्था की प्रधान है। वह निर्धन बालिकाओं के लिए अपने व्यय से एक निःशुल्क अराजकीय विद्यालय भी चलाती है। यह निःसंदेह एक बहुत ही महती सेवा है। ऐसी कन्याएँ तथा महिलाएँ वास्तव में भारत के लिए वरदान हैं। वे पवित्र तथा आत्मत्यागमय जीवन यापन करती हैं। वे इहलोक में परमानंद, समृद्धि तथा कीर्ति का उपभोग करती तथा परलोक में परम शांति का अमरपद प्राप्त करती हैं। भारत को इस प्रकार की और अधिक ब्रह्मचारिणियों की आवश्यकता है जो अपनी जीवन सेवा, ध्यान तथा प्रार्थना के लिए समर्पित कर सकें। उत्तर प्रदेश में एक महारानी थी। वह सादा वस्त्र धारण करती, साधुओं तथा निर्धनों की सेवा करती तथा सदा सन्यासियों के सान्निध्य में रहती थी। उसे शास्त्रों का अगाध ज्ञान था तथा वह नियमित रूप से ध्यान तथा प्रार्थना किया करती थी। वह लगातार कई महीनों तक मौन रखती तथा कुछ समय एकांत में व्यतीत करती थी। इसके साथ वह राज्य पर शासन भी करती थी। एक सुशिक्षित महिला है जो एमबीबीएस है। उसके पतिदेव उच्च पद पर आसीन है। वह रोगियों का निःशुल्क उपचार करती है। वह रोगियों का निरीक्षण करने के लिए उनके घर जाने का कोई शुल्क नहीं लेती है। वह समाज की बहुत अच्छी सेवा करती है। वह नौकरी के पीछे नहीं भागती फिरती। उसमें लोभ नहीं है। वह अपनी चित्त शुद्धि के लिए चिकित्सा सेवा करती है। वह निर्धनों की चिकित्सा सेवा को भगवत पूजा मानती है। वह घर की देखभाल करती तथा अपने पतिदेव की सेवा भी करती है। वह धर्म ग्रंथों का स्वाध्याय करती है तथा कुछ समय ध्यान, पूजा तथा प्रार्थना में लगाती है। वह प्रशस्य तथा पवित्र जीवन यापन करने वाली एक आदर्श महिला है। उच्च श्रृंखल जीवन स्वतंत्रता नहीं है, संसार को इस प्रकार की आदर्श महिलाओं की नितांत आवश्यकता है। मेरी कामना है कि संसार ऐसी प्रशस्य महिलाओं से भरपूर रहे। मैं स्त्रियों की निंदा नहीं करता हूँ। मैं उन्हें शिक्षा तथा स्वतंत्रता देने का विरोध नहीं करता हूँ। मैं उनके प्रति परम श्रद्धा रखता हूँ। मैं उनकी देवियों के रूप में पूजा करता हूँ। किंतु मैं स्त्रियों के लिए किसी ऐसी स्वतंत्रता के पक्ष में नहीं हूँ जो उनका अधपतन करे। मैं ऐसी शिक्षा तथा संस्कृति के पक्ष में हूँ जो उन्हें अमर तथा प्रशस्य बनाए, जो उन्हें सुलभा, मीरा तथा मैत्रेयी की भांति, सावित्री तथा दमयंती की भांति आदर्श नारी बनाए। मैं यही चाहता हूँ, यही प्रत्येक व्यक्ति चाहेगा। उच्च श्रृंखल जीवन पूर्ण स्वतंत्रता नहीं है। भारत की कुछ स्त्रियों ने इस मिथ्या स्वतंत्रता का लाभ उठाकर अपना सर्वनाश कर लिया है। तथा कथित शिक्षित महिलाएँ आज जिस स्वतंत्रता का उपभोग कर रही हैं, उनकी कोई सीमा नहीं है। इस स्वतंत्रता ने अनेक घरों का सत्यानाश कर डाला है। इसने समाज में अव्यवस्था उत्पन्न कर दी है।
इसने अनेक सम्मान्य परिवारों को लज्जित किया है। लड़कियों ने स्वतंत्रता की अपनी अतोषणीय तृष्णा में पड़कर सीमा का अतिक्रमण किया और अमूल्य संपत्ति खो डाली, जिसे अतीतकाल की महिलाओं ने निष्कलंक बनाए रखा था। पुरुषों के साथ मुक्त रूप से संसर्ग रखने से स्त्री अपनी गरिमा, शालीनता, नारी सुलभ लालित्य तथा अपने शरीर और चरित्र की पवित्रता खो बैठती है। जो स्त्री पुरुषों के साथ मुक्त रूप से मिलती जुलती है, वह अपने सतीत्व को अधिक समय तक बनाए नहीं रख सकती है। इसके कुछ अपवाद हो सकते हैं और रहे भी हैं। जो स्त्री लोक जीवन में पुरुषों से मुक्त रूप से मिलती जुलती है तथापि शुद्ध भी रहती है, वह निश्चय ही अतिमानवीय स्त्री होगी। अपने स्वभावगत काम वासना वाली सामान्य स्त्री तो शीघ्र ही झुक जाएगी। मानव प्रकृति अपनी पूर्ति करेगी। यदि नारी का सतीत्व नष्ट हो गया तो उसके जीवन में अवशेष क्या रहा? भले ही वह स्त्री समृद्ध हो तथा समाज के उच्च वर्ग के साथ उसका मेल जोल हो, पर यदि उसमें सतीत्व नहीं तो वह प्राणधारी शव मात्र है। स्वच्छंद मिलने जुलने का अनर्थकारी परिणाम होता है। जब जीर्ण शीर्ण वस्त्र धारण करने तथा एकांत में कंद मूल खाकर जीवन निर्वाह करने वाले आर्षि तथा योगी भी यदि सावधान नहीं रहते तो प्रकृति की अशुभ शक्तियों द्वारा अधपतित हो जाते हैं। तो उन स्त्रियों के विषय में क्या कहना जो नित्य स्वादिष्ट भोजन तथा मिष्टांत्र खाती हैं, जो गोटे के अंचल वाले सुवासित मखमली तथा कौशेय वस्त्र धारण करती हैं। इनमें अधिक मिलने जुलने का व्यसन है, जो आत्मसंयममय जीवन यापन नहीं करती हैं, जिनमें धार्मिक प्रशिक्षण तथा अनुशासन नहीं है, तथा जिन्हें आभ्यंतर जीवन तथा मोक्ष धर्म का कोई बोध नहीं है। सुधी पाठक, मैं इस विषय को आपके स्वयं के चिंतन, मनन, पर्यालोचन तथा समीक्षा के लिए आप पर छोड़ देता हूँ। स्त्रियों को ऐसा कार्य नहीं करना चाहिए जिससे उनकी तथा उनके परिवार की अपकीर्ति अथवा अपयश हो तथा उनके चरित्र पर कलंक लगे। चरित्रहीन पुरुष अथवा स्त्री जीवित ही मृतक तुल्य समझे जाते हैं। समाज में व्यवहार करते समय उन्हें बहुत ही सावधान तथा सतर्क रहना चाहिए। उन्हें अत्यधिकम बातें करने, मिलने जुलने, ठाका लगाने तथा मूर्खा की तरह हंसने से बचना चाहिए। उन्हें सदा गंभीर गति से चलना चाहिए। कभी कूल्हे मटकाते हुए नहीं चलना चाहिए। उन्हें प्रेम के हाव भाव से पुरुषों की ओर नहीं देखना चाहिए। उनके वस्त्र बहुत चुस्त तथा अंग उद्घाटित करने वाले नहीं होने चाहिए। उन्हें बनाव श्रृंगार त्याग देना चाहिए। आध्यात्मिक जीवन के लिए आह्वान है देवियों, भूषाचार तथा काम वासना में अपना जीवन नष्ट न करें। अपने नेत्र खोलें, धर्म मार्ग पर चलें, अपने पतिव्रत धर्म को बनाए रखें, अपने पतिदेव में भगवत दर्शन करें।
गीता, उपनिषद, भागवत तथा रामायण का स्वाध्याय करें। अच्छी गृहस्थ धर्मिणियां तथा ब्रह्मचारिणियां बने। अनेक गौरांगों को जन्म दें। संसार का भाग्य पूर्णतया आपके हाथ में है। संसार की सर्वकुंजी आपके पास है। स्वर्गिक आनंद के द्वार को खोलें। अपने घर में वैकुंठ लाएं। अपने बच्चों को अध्यात्म पथ का प्रशिक्षण दें। जब वे अल्पवयस्क हों, तभी उनमें अध्यात्म का बीज वपन्न करें। संसार की देवियों, क्या आप उच्चतर जीवन के लिए भव्य, उदात्त तथा एकमात्र आत्ममय सच्चे जीवन के लिए प्रयास नहीं करेंगी? क्या इस भूतल पर जीवन की क्षुद्र भौतिक आवश्यकताओं से संतुष्ट हो जाना ही आपके लिए पर्याप्त है? क्या आपको स्मरण है कि मैत्रेयी ने याज्ञवल्क्य से क्या कहा था? उसने अपने पति से कहा था, जिससे मैं अमर नहीं हो सकती, उसे सारी पृथ्वी के धन को लेकर मैं करूंगी? इस संसार की कितनी स्त्रियां इतनी निर्भीक हैं जो स्त्रियों के औपनिषदिक आदर्श के इस विवेकपूर्ण कथन को निश्चयपूर्वक कह सकें। अपने को संसार के बंधन में बांधना संसार की माताओं तथा बहनों का जन्मसिद्ध अधिकार नहीं है। परिवार, बच्चों तथा संबंधियों में उलझे रहना साहसी तथा विवेकी स्त्रियों का आदर्श नहीं है। संसार की प्रत्येक माता को आध्यात्मिक जीवन के सच्चे प्रकाश तथा वैभव के प्रति अपने को, अपनी संतति को, अपने परिवार तथा अपने पतिदेव को प्रबुद्ध करने के अपने उत्तरदायित्व को अनुभव करना चाहिए। मदालसा क्या ही यशस्विनी माता थी। क्या उसने अपने बच्चों को स्नातकोत्तर परीक्षा तक अध्ययन करने और तदुपरांत कोई काम ढूंढने के लिए कहा था? शुद्धोसी, बुद्धोसी, निरंजनोसी, संसार माया परिवर्जितोसी। तुम शुद्ध हो, तुम चैतन्य हो, तुम निष्कलमश हो, तुम संसार की माया से मुक्त हो। ऐसी अद्वैत की शिक्षा मदालसा ने अपने बच्चों को पालने में झुलाते समय दी थी। वर्तमान जगत की कितनी माताओं को अपने बच्चों को ऐसे गंभीर ज्ञान की शिक्षा देने का सद्भाग्य प्राप्त है। इसके विपरीत वर्तमान काल की माताएं तो यदि उनके बच्चों में आध्यात्मिक प्रवृत्ति सूक्ष्म रूप में भी पाई गई तो उसे कुचल देने का प्रयास करेंगी। यह क्या ही खेदपूर्ण तथा दयनीय अवस्था है। माताओं तथा बहनों, यह क्या ही खेदपूर्ण तथा दयनीय अवस्था है। माताओं तथा बहनों, जाग जाएं, अपनी प्रगाढ़ निद्रा से जाग जाएं, अपने उत्तरदायित्व को समझें, अपने को आध्यात्मिक बनाएं, अपने बच्चों को आध्यात्मिक बनाएं, अपने पतिदेव को भी आध्यात्मिक बनाएं, क्योंकि आप परिवार की निर्माता हैं। स्मरण रखें कि चुड़ाला ने किस प्रकार अपने पतिदेव को प्रबुद्ध किया था। आप राष्ट्र निर्माता हैं, आप संसार की निर्माणकर्ता हैं। अतः अपना आध्यात्मिकरण करें।
अपने में सुलभा, मैत्रेयी तथा गार्गी की भावना को अक्षुण्य बनाए रखें। कायर न बने। अपने मांसल घरों से, भ्रांति के घरों से, मिथ्याभिमान के घरों से बाहर आ जाएँ। आप सब सच्ची सन्यासिनी बने और सच्ची कीर्ति तथा महत्ता लाएँ, क्योंकि यही सच्ची निर्भीकता तथा साहस है, यही सच्चा ज्ञान तथा समझ है। यदि किसी महिला में आध्यात्मिक अग्नि नहीं है, यदि वह आत्ममय उच्चतर जीवन से अनभिज्ञ है, तो वह महिला महिला नहीं है। स्त्री का कर्तव्य परिवार तक ही सीमित नहीं है, उसका कर्तव्य परिवार से परे जाना भी है। उसका कर्तव्य साड़ियों, चूड़ियों, जैकेट, पाउडर तथा इत्र में नहीं है, और न उसका कर्तव्य अपने बच्चों को काम दिलाना ही है। उसके कर्तव्य का संबंध आत्मा से, ब्रह्म से भी है। ऐसी महिला भगवान की सच्ची प्रतीक है। वह सम्मान्य है, वह पूज्य है। ब्रह्मचर्य तथा शिक्षा पाठ्यक्रम। यदि आप वर्तमान शिक्षा प्रणाली की हमारी प्राचीन गुरुकुल प्रणाली से तुलना करें तो आपको इन दोनों में बड़ा अंतर मिलेगा। पहली बात तो यह है कि वर्तमान शिक्षा प्रणाली अत्यधिक व्ययपरक है। संप्रति शिक्षा के नैतिक पक्ष की पूर्णतया उपेक्षा की गई है। गुरुकुल में प्रत्येक विद्यार्थी अकलमश होता था। प्रत्येक विद्यार्थी पूर्ण नैतिक शिक्षा में दीक्षित होता था। यह प्राचीन संस्कृति की प्रमुख विशेषता थी। प्रत्येक छात्र को प्राणायाम, मंत्रयोग, आसन, नीति संहिता, गीता, रामायण, महाभारत तथा उपनिषदों का ज्ञान होता था। प्रत्येक छात्र विनम्रता, आत्मसंयम, आज्ञाकारिता, सेवा तथा आत्मत्याग की भावना, सद्व्यवहार, शिष्टता, शालीनता तथा अंतिम किंतु उतनी ही महत्वपूर्ण आत्मज्ञानोपलब्धि की कामना से संपन्न होता था। भारत की वर्तमान शिक्षा प्रणाली में एक प्राणघातक त्रुटि वर्तमानकालीन महाविद्यालय के विद्यार्थियों में उपर्युक्त सद्गुणों का सर्वथा अभाव है। आत्मनियंत्रण तो वे जानते ही नहीं। विलासमय जीवन तथा असंयम उनमें कौमारावस्था से ही आरंभ हो जाते हैं। अहंकार, धृष्टता तथा आज्ञोल्लंघन उनमें बद्ध मूल होते हैं। वे पक्के नास्तिक तथा अत्यधिक विषयी बन गए हैं। बहुतों को तो अपने को आस्तिक कहने में लज्जा प्रतीत होती है। उनको ब्रह्मचर्य तथा आत्मनियंत्रण का ज्ञान नहीं है। भूषाचारी वेश, अवांछनीय भोजन, कुसंग, नाट्यगृहों तथा चलचित्र गृहों में प्रायिक उपस्थिति तथा पाश्चात्य आचार व्यवहार के प्रयोग ने उन्हें निर्बल तथा कामी बना दिया है। ब्रह्म विद्या, आत्मज्ञान, वैराग्य, मोक्ष संपदा, आत्मिक शांति तथा आनंद से वे सर्वथा अपरिचित हैं। भूषाचार, बनाव ठनाव, भोगवाद, स्वादुलोलुपता तथा विलासिता ने उनके मन पर अपना अधिकार कर लिया है। महाविद्यालयों के कुछ छात्रों का जीवन वृत्त सुनने में अत्यंत दयनीय है। प्राचीन गुरुकुल में छात्रगण स्वस्थ, हृष्टपुष्ट तथा दीर्घजीवी हुआ करते थे। वास्तव में ऐसा पता चलता है कि भारत भर में छात्रों के स्वास्थ्य का ह्रास हुआ है। इसके अतिरिक्त जिन अवगुणों तथा असद व्यवहारों से उनका स्वास्थ्य नष्ट हो रहा है, उनमें वृद्धि हो रही है।
आधुनिक विद्यालयों तथा महाविद्यालयों में नैतिक संस्कृति की शिक्षा नहीं दी जाती है। वर्तमान प्रणाली में शिक्षा के नैतिक पक्ष की पूर्ण उपेक्षा की गई है। आधुनिक सभ्यता ने हमारे बालक बालिकाओं को अशक्त बना डाला है। वे कृत्रिम जीवन यापन करते हैं। बच्चे ही बच्चे उत्पन्न कर रहे हैं। कुलाचार परिभ्रष्ट हो चला है। चलचित्र एक अभिशाप बन गया है। यह काम वासना तथा मनोविकार को उद्दीप्त करता है। आजकल चलचित्रों में महाभारत तथा रामायण के आख्यानों का प्रदर्शन करते समय भी उनमें अभद्र दृश्य तथा अश्लील नाटकों का अभिनय किया जाता है। मैं एक बार पुनः बलपूर्वक दोहराता हूँ कि भारत की वर्तमान शिक्षा प्रणाली में पूर्ण तथा सशक्त सुधार की तत्काल आवश्यकता है। शिक्षा की कोई भी प्रणाली जो ब्रह्मचर्य के सिद्धांतों पर आधारित नहीं है तथा जिसके पाठ्यक्रम में संस्कृत साहित्य का अध्ययन अनिवार्य नहीं है, हिंदुओं के लिए उपयोगी न होगी। उसकी विफलता अवश्यंभावी है। उन्हें उपयुक्त शिक्षा पद्धति देने का जिन पर उत्तरदायित्व है, वे इस महत्वपूर्ण विषय से अनभिज्ञ हैं। और यही कारण है कि शिक्षा में अनेक निष्फल प्रयोग हो रहे हैं। कुछ महाविद्यालयों के प्राध्यापक भूषाचारी पहनावा पहनने के लिए छात्रों पर बल देते हैं। यही नहीं, वे स्वच्छ किंतु सादे वस्त्र पहनने वालों का नापसंद भी करते हैं। ये बड़े खेद की बात है। स्वच्छता एक वस्तु है, फैशन अन्य वस्तु। तथा कथित फैशन सांसारिकता तथा विषयासक्ति में मूलबद्ध हो जाता है। जीवन में स्वच्छता शारीरिक तथा आध्यात्मिक विकास के लिए परमावश्यक है। लड़के तथा लड़कियाँ अज्ञानतावश शारीरिक अंगों के दुरुपयोग के कारण, जिससे जीवन शक्ति का निश्चित अपक्षय होता है, मौन रूप से कष्ट झेलते हैं। यह उनके सामान्य मानसिक तथा शारीरिक विकास में गतिरोध उत्पन्न करता है। जब मानव शरीर अपने स्वाभाविक स्रावों से वंचित कर दिया जाता है, तब स्नायविक ऊर्जा में भी तदनुरूप ह्रास अवश्य होता है। यही कारण है कि उन अंगों में कार्य संबंधी रोग विकसित होते हैं। विनष्ट व्यक्तियों की संख्या वृद्धि पर है। नवयुवक रक्त क्षीणता, स्मरण शक्ति के ह्रास तथा दुर्बलता से पीड़ित होते हैं। उन्हें अपना अध्ययन बंद कर देना पड़ता है। रोग बढ़ते जा रहे हैं। औषधालयों में सहस्त्रों प्रकार के अंतःक्षेप इंजेक्शन आ गए हैं। सहस्रों डॉक्टरों ने अपनी अपनी निदानशालाएँ तथा दुकानें खोल दी हैं। तथापि दुख प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। लोगों को अपने उद्यमों तथा व्यवसायों में सफलता प्राप्त नहीं होती है। इसका क्या कारण है? कारण ढूँढने के लिए दूर जाने की आवश्यकता नहीं है। यह दुर्व्यसनों तथा अमर्यादित मैथुन के द्वारा वीर्य की क्षति है। यह दूषित मन तथा दूषित शरीर के कारण ही है। अध्यापकों तथा माता पिताओं के कर्तव्य। छात्रों को सदाचार के पथ का प्रशिक्षण देने तथा उनके चरित्र का समुचित रूप से निर्माण करने के महान कर्तव्य का दुर्भर भार विद्यालयों तथा महाविद्यालयों के अध्यापकों पर है।
ब्रह्मचर्य में चरित्र निर्माण अथवा चरित्र का सम्यक गठन अंतर्विष्ट है। लोग कहते हैं कि ज्ञान शक्ति है, किंतु मैं अपने व्यावहारिक अनुभव से पूर्ण विश्वास के साथ यह बेखटके बलपूर्वक कहता हूँ कि चरित्र शक्ति है तथा चरित्र ज्ञान से भी अधिक श्रेष्ठ है। आप में से प्रत्येक व्यक्ति को अपने चरित्र का सम्यक निर्माण करने के लिए यथाशक्य प्रयास करना चाहिए। आपका समग्र जीवन तथा जीवन में आपकी सफलता आपके चरित्र गठन पर ही पूर्णतया निर्भर है। इस संसार के सभी महापुरुषों ने अपनी महत्ता एकमात्र चरित्र के द्वारा ही प्राप्त की है। संसार के वैभवशाली महामनीषियों ने यश, प्रतिष्ठा तथा सम्मान की विजयश्री चरित्र के द्वारा उपलब्ध की है। अध्यापकों को स्वयं पूर्ण नैतिक तथा शुद्ध होना चाहिए। उन्हें नैतिक पूर्णता से संपन्न होना चाहिए, अन्यथा अंधे नैवम नियमाना यथांधाह की उक्ति चरितार्थ होगी। प्रत्येक अध्यापक को अध्यापन व्यवसाय अपनाने से पूर्व शिक्षा क्षेत्र में अपने पद के महान उत्तरदायित्व को अनुभव करना चाहिए। शुष्क भाषण देने की कला में बौद्धिक उपलब्धि ही पर्याप्त नहीं होगी। एकमात्र यह एक ही कला प्राध्यापक को सुशोभित नहीं करेगी। जब छात्र प्रौढ़ावस्था को प्राप्त होते हैं, तब उनके स्थूल शरीर में कुछ विकास तथा परिवर्तन होने लगते हैं। वाणी बदल जाती है, नए आवेग तथा भाव प्रकट होने लगते हैं। स्वभावतः उनमें जिज्ञासा उठती है। वे गलियों में फिरने वाले लड़कों से परामर्श लेते हैं। उन्हें कुमंत्रणा मिलती है। वे अपनी दुर्वृत्तियों के द्वारा अपना स्वास्थ्य नष्ट कर डालते हैं। उन्हें यौन स्वास्थ्य, आरोग्य शास्त्र तथा ब्रह्मचर्य, दीर्घायु प्राप्ति के उपाय तथा काम वासना के नियंत्रण की विधि का स्पष्ट ज्ञान प्रदान करना चाहिए। माता पिता को चाहिए कि वे अपना बच्चों को महाभारत तथा रामायण से ब्रह्मचर्य तथा सदाचार संबंधी विविध कहानियाँ सुनाएँ। माता पिता को चाहिए कि वे अपने बच्चों को ब्रह्मचर्य विषय की शिक्षा बहुधा देते रहें। यह उनका अत्यावश्यक कर्तव्य है। जब बालकों तथा बालिकाओं में तारुण्य के लक्षण दृष्टिगोचर हों तो उनके साथ स्पष्ट बात करना परमावश्यक है। इधर उधर की बातें करने से कोई लाभ नहीं है। यौन संबंधी विषयों को गुप्त नहीं रखना चाहिए। यदि माता पिता अपने बच्चों से इस विषय की वार्ता करने में संकोच अनुभव करते हैं तो यह उनकी अयथार्थ शालीनता होगी। इस विषय में चुप्पी साधने से किशोरों का कुतूहल उद्दीप्त ही होगा। यदि वे इन सब बातों को समय पर स्पष्ट रूप से जान जाते हैं तो वे निश्चय ही कुसंग से अपथगामी नहीं बनेंगे और न उनमें दुर्व्यसनों का विकास होगा। अध्यापकों तथा माता पिताओं को बालक तथा बालिकाओं को समुचित शिक्षा देनी चाहिए कि वे किस प्रकार ब्रह्मचर्यमय शुद्ध जीवन यापन करें। उन्हें शालीनता तथा संकोच के अपने मिथ्या भाव से अपना पीछा छुड़ाना चाहिए। वे ही बालक तथा बालिकाओं की अज्ञानता के लिए बहुत कुछ उत्तरदायी हैं। किसी अन्य बात की अपेक्षा इन विषयों की अज्ञानता के कारण अधिक क्षति हुई है।
आप अज्ञानता का, इस मिथ्याशालीनता का कि लिंग तथा लैंगिक कार्य व्यापार की परिचर्चा नहीं करनी चाहिए, मूल्य चुका रहे हैं। अध्यापकों तथा माता पिताओं को किशोरों के आचार व्यवहार का सतत अवलोकन करना तथा उनके मन में ब्रह्मचर्य के पवित्र जीवन के परम महत्व को तथा अपवित्र जीवन के संकटों को बैठा देना चाहिए। उनमें ब्रह्मचर्य विषय की पुस्तिकाएँ मुक्त रूप में वितरित करनी चाहिए। विद्यालयों तथा महाविद्यालयों में चित्रदर्शी द्वारा ब्रह्मचर्य विषय, प्राचीन काल के ब्रह्मचारियों के जीवन तथा महाभारत और रामायण की कहानियों का नियमित रूप से प्रदर्शन करना चाहिए। इससे विद्यार्थियों के नैतिक मापदंड को उन्नत बनाने तथा इसके लिए उन्हें उत्प्रेरित करने में बड़ी सहायता मिलेगी। हे शिक्षकों तथा प्राध्यापकों, अब जग जाइए। विद्यार्थियों को ब्रह्मचर्य, सदाचार तथा नैतिकता के पथ का प्रशिक्षण दीजिए। उन्हें सच्चे ब्रह्मचारी बनाइए। इस दिव्य कार्य की उपेक्षा न कीजिए। यह गुरुतर कार्य आपका नैतिक उत्तरदायित्व है। यह आपका योग है। यदि आप इस कार्य को यथोचित गंभीरतापूर्वक करें तो इससे आपको आत्मसाक्षात्कार प्राप्त हो सकता है। निष्ठावान तथा निष्कपट रहें। अब अपने नेत्र खोलें। बालकों तथा बालिकाओं को ब्रह्मचर्य का महत्व समझाइए तथा उन विविध विधियों का प्रशिक्षण दीजिए जिनसे वे वीर्य का, अपने में प्रच्छन्न आत्मशक्ति का परिरक्षण कर सकें। जिन अध्यापकों ने प्रथम अपने आप को अनुशासित कर लिया है, उन्हें चाहिए कि वे अपने विद्यार्थियों के साथ एकांतिक वार्ता करें तथा उन्हें ब्रह्मचर्य के विषय में नियमित रूप से व्यावहारिक शिक्षाएँ प्रदान करें। श्रद्धेय एस पी पैकेनहैम वॉल्श, जो कुछ दशकों पूर्व एसपीजी महाविद्यालय त्रिचिनापल्ली के प्रधानाचार्य थे और बाद में एक धर्माचार्य, बिशप बने, अपने विद्यार्थियों के साथ ब्रह्मचर्य तथा आत्मसंयम विषय पर नियमित चर्चा किया करते थे। संसार का भावी भाग्य अध्यापकों तथा विद्यार्थियों पर पूर्णतया निर्भर है। यदि अध्यापक अपने विद्यार्थियों को उचित दिशा में धर्मपरायणता के पथ की शिक्षा दें तो संसार आदर्श नागरिकों, योगियों तथा जीवन मुक्तों से परिपूर्ण हो जाएगा, जो सर्वत्र प्रकाश, शांति, आनंद तथा सुख का प्रसार करेंगे। धन्य है वह जो अपने छात्रों को सच्चा ब्रह्मचारी बनाने के लिए वास्तव में प्रयास करता है, और उससे अधिक धन्य है वह जो सच्चा ब्रह्मचारी बनने का प्रयास करता है।